पाठ चार दातुन बनी इंधन पाठ चार दातुन को कैसे परियावरण रक्षा का साधन बना लिया। कृप्या प्रिष्ठ के एक और ही लिखें या वाक्य हमें अक्सर निर्देश के रूप में लिखा मिलता है। परिख्षा में परिख्षार्थियों को दी जाने वाली उत्तरपुस्तिका के शीर्ष पर भी या पंक्ती लिखी होती है। कई सरकारी विभागों में बोर्ड पर लिखा होता है। कृप्या कोई भी आवेदन कागस के एक और ही लिख कर दें। जो पहले से मुद्रत आविदन पत्र या फॉर्म भरने के लिए दिये जाते हैं। वे कागस के एक ओर से ही मुद्रत होते हैं। उनका प्रिष्ठ भाग खाली रखा गया होता है। ऐसा करना सुविधा जनक भले ही हो। पर्यावरन की द्रिष्टी से उचित नहीं है। जो काम किसी एक कागस के दोनों हिस्सों से लिया जा सकता है। उसके लिए दो अलग-अलग कागस खर्च होते हैं। परिणाम स्वरूप अधिक कागसों का निर्मान करने के लिए अधिक पेड काटने पड़ रही है। पर्यावरन संतुलन बिगड रहा है। महात्मा गांधी पर्यावरन के प्रती उतने ही सचीत थे। जितने देश की आजादी के प्रती। गांधी जी के पास बाहर से जो पत्र आदे आते थे वे उनके लिफाफे तक को लिखने के काम में ले लेते थे स्थाई महत्व का ना होने पर पत्र के खाली स्थान को भी लिखने के काम में ले लेते थे यदि पत्र में एक ही तरफ लिखा गया हो तो दूसरी तरफ का खाली हिस्सा तो लिखने के काम आता ही आता था गांधी जी हर संभव उपाई से पर्यावरन और धन दोनों की बरबादी को रोकते थे एक बार उनके मन में दातुन के एक से अधिक उपियोगों के बारे में विचार उठा तब वह इन दोर में थे उन्होंने वहीं उसी दिन से दातुन का उपियोग एक से अधिक कामों में करना आरंभ कर दिया मगन बाड़ी लोटने के बाद पहली शाम के प्रवचन में आश्रम वासियों को समझाया कि हमारे देश में अधिकतर लोग गामों में रहते हैं उन्हें इंधन के लिए जंगलों से लकड़ी काटनी पड़ती है या उनकी विवश्टा है इंधन का कोई और साधन उनके पास नहीं है इसी के साथ साथ उन्हें हम शहरी लोगों की जरूरत के लिए भी पेड़ों के कटाई करनी पड़ती है हमें ऐसे उपाय सोचने चाहिए जिससे पेड़ों की बरबादी रुके दातुन को बहु उपयोगी बना कर इसकी शुरुवात के जा सकती है गांधी जी ने आश्रम बासियों को याद दिलाया कि हम दांट मांजने के लिए जो दातुन इस्तेमाल मिलाते है उसे एक बार प्रयोग में लाने के बाद फेक देते है यदि हम ऐसा ना करें, तो हमारे इंधन के लिए कम पेड़ कटेंगे हम दातुन करने के बाद उसे साफ करके सुखा लें जब वे अच्छी तरह सूख जाएं, तब उनसे इंधन का काम लें प्रवचन सुन रहे आश्रम वासियों को लगा कि बापो कुछ ज्यादा ही दूर की कौड़ी लाए हैं भला उतनी सी दातुन से कितना तो इंधन बनेगा किसी एक ने सब के मन की यही बात उजागर भी कर दी गांधी जी ने उन्हें अपना अनुभव सुनाया इंदोर प्रवास के दौरान जब यह विचार मेरे मन में आया था मैंने और मेरे साथियों ने तभी से इस पर अमल करना शुरू कर दिया था अगले चार दिनों में हमारी दातुनों के जो टुकडे जमा हुए उनसे मैंने पांचवे दिन अपने स्थान के लिए एक लोटा पानी गरम कर लिया था गांधी जी से उनके प्रयोग के बारे में जानने के बाद वहाँ बैठे सभी श्रोताओं को लगा कि हाँ यह हो तो सकता है दातुन की दातुन और इंधन का इंधन गांधी जी ने उसी दिन आश्रम के एक बरामदे में एक बार्टी टंगवा दी यह सूचना प्रसारित कर दी गई कि अगली सुबह से प्रत्ति एक आश्रम वासी दातुन करने के बाद दातुन के दूनों टुकणों को धो कर उस बार्टी के हवाले करेगा दस बजे के आस पास कोई एक व्यक्ती उस बार्टी में जमा हुए सभी टुकड़े धूप में सूखने के लिए फैलाएगा सूखे हुए टुकड़े कोईले वाली कोठरी में पहुचाए जाएंगे और बाद में इंधन के काम में लाए जाएंगे गांधी जी की इस सीग और विधी की बदावलत कुछ नाक तमजी जाने वाली दातुन भी परियावरन की रक्षा में अपना योगदान देने में समर्थ हो गई गांधी जी के अनुयाई सुमंगल प्रकाश के संस्मरण पर आधारत